सेफ शॉप, EWPL, मोदी केर, वेस्टीज, सभी डाइरेक्ट सेलिंग कमपनिया फ्रॉड है और इन सभी कमपनियों ने हजारो लाखो लोगों को लूटा है अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना क्योंकि आदियादूरी जानकारी आपके लिए खतरनाक हो सकती है और आप आदियादूरी वीडियो देखने के बाद जो नेगेटिव कमेंट करोगे उससे अच्छा यही है या तो इस वीडियो को आप पूरा देखें या बिल्कुल भी ना देखें तो स्टार्ट करते हैं अपनी इस वीडियो को तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से मैं माफी मागना चाहता हूँ अगर किसी को भी मेरी बात से हर्ट हुआ होता हूँ क्योंकि जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बोला था सभी डारेक्ट सेलिंग कमपनिया फ्रॉड हैं हजारों लाखों लोगों की जिन्दी की बरबाद कर दी इस तरह के कमेंट मुझे कमेंट सेक्षन में देखने को मिले जिनका जवाब वैसे तो मेरे यूट्यूब फैमली यानि आप लोगों ने बहुत ही अच्छी तरह से उनको दे दिया लेकिन रियली इस दिन का इंतिजार मैं बहुत दिनों से कर रहा था फाइनली वो दिन आ ही गया वीडियो की स्टार्टिंग देखकर और थमलेल देखकर बहुत से नेगेटिव लोगों को दिल में सुकून तो मिला होगा और मन ही मन में सोच रहे होंगे कि उनके सपोर्ट में एक और यूट्यूबर आ गया बट मैं क्लियर कर दूँ मैं उन सभी नेगेटिव लोगों को तो सुनो मुझे direct selling से पैसा आए या ना आए लेकिन फिर भी मैं network marketing यानि direct selling के support में था और आने वाले समय में हमेशा रहूँगा क्योंकि जिस business को developed country कर रहे हैं इंडिया की government जिसके लिए guideline ला चुकी है education sector में direct selling को शामिल कर लिया गया है लाखों लोग इससे अपने सपने पूरे कर चुके हैं इन में से तो कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनकी education ना के बराबर है और ना ही उनके पास पैसा था तो पहला comment नेटों marketing ने लोगों को लूटा तो मैं बता दूँ कि लोग जब इस तरह के बाते करते हैं जब उनको ये business एक अलादिन के चिराग जैसा लगता है जहां पर जो networker उनको इस business में जोइन करवाता है उनके हिसाब से वो उनका नौकर है जिसको उन्होंने एक सामान खरीदने के साथ-साथ उस networker को भी खरीद लिया उनके लिए दिन रात मेहनत करके काम करके उनको पैसा कमा कर देगा अगर ऐसा वो networker नहीं करता उनको पैसा कमा कर नहीं देता तो वो सारी networking company of fraud है ये लोग 10-20,000 रुपे लगा कर बरबाद हो जाते हैं जहां लाको रुपे पढ़ाई में लगाने के बाद में ट्रेडिशनल बिजनिस में लगाने के बाद में और वहाँ पर fail हो जाते हैं लेकिन वहाँ नहीं बोलते हैं कि बरबाद हो गए और तो और पूरे भारत में 137 करोर की आबादी में 30 करोर से जादा ऐसे लोग है जो की रोजाना गुटका खाते हैं एक इमेजिन करना वो पूरी जिंदिकी में लगबग 4.5 लाग से 5 लाग के एक व्यक्ती गुटका खा जाता है वो चीज़ उनको बरबाद नहीं कर रही वो चीज़ उनको एनरजी दे रही है अगर तुम इतना ग्यान इन नेगेटिव चीज़ों में ना लगाके पोजिटिव चीज़ों में लगाते हैं न तो आज बहुत अच्छे मुकाम पर होते हैं लेकिन फिर भी कोई फरक नहीं पड़ता और तो और डारेक्ट सेलिंग के प्रोडेक्टों से लोगों की जिन्दिकियां बची हैं मजाक नहीं है डारेक्ट सेलिंग सुना तो होगा सेप शॉप के नौनी और मोरिंगा के बारे में जिसने कैंसर के लास्ट स्टेज के पेशन्ट को भी ठीक किया है AWPL कंपनी के प्रोडेक्टों के रिजल्ट देखकर डॉक्टर भी धंग रह गये जो चीज एलोपैथी में पॉसिबल नहीं थी वो AWPL के आयरवेदिक प्रोडेक्टों ने करके दिखाया तबी तो इन सबी कंपनीों को गौर्मेंट द्वारा इन्डियास ग्रेटेस्ट ब्रांड भारत शौर्य अवर्ड चैंपियन अफ दे यर और भी कई सारे अवर्ड द्वारा नवाजा गया है प्रोडेक्ट उन लोगों को महंगा लगता है जो कि डारेक्ट सेलिंग में अपनी किसमत को आज माने आते हैं तो आपसे मेरी यही रिक्वेस्ट है पैसो के लालच में किसी भी फ्रोड कमपनी को जोईन ना करें जिससे धोका आप खाओगे लेकिन सबी कमपनिया आपको एक जैसी लगेगी तो दोस्तो वीडियो से किसी का भी दिल दुखाओ तो मैं सबी से माफी चाता हूँ और भी कमेंट थे लेकिन वीडियो लंबी हो जाती इस वज़ा से उन कमेंटों को नहीं लिया अब उन्हें नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ में कमेंट करें क्योंकि लाइक और कमेंट से मुझे मोटिवेशन मिलता है और इस वीडियो को जादा जादा लोगों के पास शेयर करें अगर चैनल पर पहली बार आयो तो लाल बटन दबा कर चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में बेल आइकन दबाएं